तो वापस स्वागत है और यह लेक्चर संख्या 48 है और आज हम Eigenvalues और आइगनवेक्टर की प्रॉपर्टीज़ के बारे में बात करेंगे। इसलिए यहाँ प्रॉपर्टी तो यदि हमारे पास लैम्बडा ए के Eigenvalues के रूप में है और फिर x इसके अनुरूप आइगनवेक्टर हैं, तो इस अल्फा ए में आइगन वैल्यू लैम्बडा है और इसके अनुरूप आइगनवेक्टर x है। तो यह प्रॉपर्टी क्या है कि यदि लैम्बडा ए का Eigenvalues है और x x के अनुरूप आइगनवेक्टर है, तो उस स्थिति में अल्फा टाइम से अल्फा कुछ कांस्टेंट है, रियल नंबर सेट से कुछ स्केलर क्वांटिटी है। उदाहरण के लिए तो यहाँ alpha A eigen value alpha lambda होगा, इसलिए इस अल्फा को केवल लैम्बडा से मल्टीप्लाई किया जाएगा और इसके अनुरूप आइगनवेक्टर वही रहेगा जो x। यह प्रॉपर्टी है जिसे हम आसानी से वेरीफाई कर सकते हैं। तो यहाँ ए एक्स लैम्बडा एक्स के इक्वल है। तो हमारे पास Eigenvalues और आइगनवेक्टर के लिए एक रिलेशन है। इसलिए यदि आप यहाँ मल्टीप्लाई बाय अल्फा करते हैं तो दोनों तरफ अल्फा है और यह अल्फा होगा, और फिर इस अल्फा को हम मैट्रिक्स के रूप में ले रहे हैं, इसलिए अल्फा को प्रत्येक एंट्री के लिए मल्टीप्लाई किया जाएगा और यहाँ अल्फा टाइम्स लैम्बडा। तो इस रिलेशन के साथ हम क्या देखते हैं कि इस अल्फा में आइगन वैल्यू अल्फा लैम्बडा है और एक्स आइगनवेक्टर है। इस रिलेशन से मैट्रिक्स टाइम्स को कुछ स्केलर इंटू एक्स होना चाहिए, इसलिए यहाँ से हम यह निष्कर्ष निकालते हैं कि यह अल्फा लैम्बडा इस मैट्रिक्स अल्फा ए का आइगन वैल्यू है, जिसमें आइगनवेक्टर पहले के जैसे ही x है। तो आइगन वैल्यू आइगनवेक्टर की एक और प्रॉपर्टी हमारे पास है, अगर ए पावर m है तो हम इसे ए एम टाइम्स को मल्टीप्लाई कर रहे हैं, इसलिए यदि हमारे m में eigen value lambda power m है और इसके अनुरूप आइगनवेक्टर किसी भी पॉजिटिव इंटीजर m के लिए फिर से x है, तो अगर हमारे पास उदाहरण के लिए ए स्क्वायर है तो इसका आइगन वैल्यू केवल लैम्बडा स्क्वायर होगा जिसमें समान आइगनवेक्टर के रूप में ए है। तो यह भी हम आसानी से देख सकते हैं क्योंकि हमारे पास यह एक x इक्वल लैम्बडा x है और केवल ए स्क्वायर के लिए इस रिजल्ट को देखने के लिए अब हम उदाहरण के लिए मल्टीप्लाई कर सकते हैं, इसलिए हम यहाँ दोनों साइड को मल्टीप्लाई करते हैं और यहाँ राइट हैंड साइड यह लैम्बडा यह कांस्टेंट है, यहाँ हम बाहर की तरफ ला सकते हैं और फिर हमारे पास वहाँ यह ए एक्स है और जिस ए एक्स को हम लैम्डा एक्स द्वारा फिर से रिप्लेस कर सकते हैं। इस रिलेशन के द्वारा ए एक्स लैम्डा एक्स के इक्वल है, इसलिए यदि यहाँ ए एक्स को लैम्डा एक्स से रिप्लेस कर दिया जाता है तो क्या होगा, हमारे पास यह lambda x into lambda x है जो लैम्डा स्क्वायर एक्स है। तो अब हमारे यहाँ ए स्क्वायर एक्स का क्या रिलेशन है जो कि ए के साथ इस ए का मल्टीप्लिकेशन है, तो A square x lambda square x के इक्वल है। यह बताता है कि यह स्क्वायर मैट्रिक्स ए स्क्वायर का आइगन वैल्यू है। यहाँ लैम्डा स्क्वायर और लैम्डा ए का Eigenvalues था, इसलिए इस रिलेशन के साथ हम किसी भी इंटीजर एम की पावर के लिए ए क्यूब के ए स्क्वायर के Eigenvalues को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि पावर Eigenvalues जाएगी और शेष Eigenvalues भी वही होगा जो मैट्रिक्स ए के लिए इस लैम्डा के Eigenvector थे। अब अगली प्रॉपर्टी यहाँ हमने देखी है कि यह लैम्डा स्क्वायर ए का Eigenvalues है। अब एक स्क्वायर मैट्रिक्स के दो Eigenvector ए के अनुरूप दो distinct eigenvalue linearly independent हैं, इसलिए हम यहाँ क्या सिद्ध करेंगे कि दो डिस्टिंक्ट Eigenvalues के अनुरूप दो Eigenvector हमेशा लीनियरली इंडिपेंडेंट होते हैं। यह अवलोकन हम पहले से ही संख्यात्मक उदाहरणों के लिए देख चुके हैं, लेकिन हम यह सिद्ध कर सकते हैं यहाँ किसी भी मैट्रिक्स के लिए अधिक व्यापक स्लैश जनरल मैट्रिक्स के लिए हम इस परिणाम को सैद्धांतिक रूप से सिद्ध कर सकते हैं। अब हम क्या कंसिडर करते हैं, तो मान लें कि एक्स ए और एक्स दो बी दो डिस्टिंक्ट Eigenvalues लैम्डा एक और लैम्डा दो के अनुरूप के दो Eigenvector हैं। तो यह लैम्डा एक और लैम्डा दो ये दो डिस्टिंक्ट Eigenvalues हैं जिन्हें हमने मान लिया है, और उनके अनुरूप Eigenvector को एक्स एक द्वारा डिनोट किया जाता है जो लैम्डा एक के अनुरूप है, और एक्स दो इस Eigenvalues लैम्डा दो के अनुरूप है। तो इसका अर्थ यह है कि हमारे पास यह रिलेशन है कि वे इस रिलेशन को संतुष्ट करते हैं कि ए एक्स एक लैम्डा टाइम्स एक्स एक के इक्वल है और ए एक्स दो लैम्डा दो एक्स दो के इक्वल है, क्योंकि वे इस Eigenvalues Eigenvector की जोड़ी हैं। और अब हम वास्तव में क्या दिखाना चाहते हैं कि यह एक्स एक और एक्स दो लीनियरली इंडिपेंडेंट हैं, इसलिए इसके लिए हम इस लीनियर कॉम्बिनेशन को कंसिडर करेंगे सी एक एक्स एक प्लस सी दो एक्स दो शून्य के इक्वल है, और इसलिए यह शून्य वेक्टर है जिसे मैं साइड कर सकता हूं, और फिर हम देखेंगे कि इसका मतलब यह होगा कि यह सच है, यह लीनियर कॉम्बिनेशन शून्य है, यह सच है कि केवल एक एक्स सी एक शून्य है और सी दो शून्य है, ताकि यह एक्स एक और एक्स दो लीनियरली इंडिपेंडेंट हो। इसलिए ऐसा करने के लिए हम यहाँ सी एक और इस एक्स एक को कंसिडर करेंगे, इसलिए हमने मूल रूप से मैट्रिक्स से इसे मल्टीप्लाई किया है। यह दिए गए ए बटा मैट्रिक्स ए है, इसलिए हमारे पास सी एक एक्स ए है क्योंकि सी एक कांस्टेंट था, इसलिए हमने यहाँ सी एक टाइम से एक्स एक और फिर सी दो टाइम से एक्स दो लिया है। तो सी एक टाइम से एक्स एक और सी दो टाइम से एक्स दो। यह वह रिलेशन है जो हमें इस इक्वेशन से केवल ए से मल्टीप्लाई करने पर प्राप्त हुआ है। ठीक है, तो अगला यहाँ अब हमारे पास ए एक्स एक है और हमारे पास यहाँ ए एक्स दो है, जिसे हम लैम्डा एक एक्स एक और लैम्डा दो एक्स दो से रिप्लेस कर सकते हैं। तो हमारे पास मूल रूप से ये दो इक्वेशन हैं। अब एक सी एक एक्स एक प्लस सी दो एक्स दो शून्य के इक्वल है और दूसरा इक्वेशन हमारे पास यहाँ है सी एक लैम्डा एक एक्स एक प्लस सी दो लैम्डा दो एक्स दो। वास्तव में यह अज्ञात हम सी एक एक्स एक के रूप में कंसिडर कर सकते हैं और दूसरा एक सी दो एक्स दो, इसलिए यहाँ भी हमारे पास सी एक एक्स एक है और यहाँ भी हमारे पास सी दो एक्स दो है, इसलिए ये इस लीनियर इक्वेशन के लीनियरली इक्वेशन सिस्टम के दो सिस्टम बनाते हैं। और यहाँ अज्ञात के साथ सी एक एक्स एक और सी दो एक्स दो हैं, इसलिए यह दो लीनियरली इक्वेशन हैं या वे अज्ञात सी एक एक्स एक और सी दो एक्स दो के साथ लीनियर इक्वेशन सिस्टम से हैं, इसलिए अब हमारे पास दो इक्वेशन हैं, यह सी एक एक्स एक और सी दो एक्स दो शून्य के इक्वल है और इस लैम्डा एक सी एक एक्स एक प्लस लैम्डा दो सी दो एक्स दो के साथ शून्य के इक्वल है। इसलिए हम अब सी एक एक्स एक और सी दो एक्स दो के लिए हल करना चाहते हैं। तो हम क्या करते हैं, हम इस इक्वेशन नंबर एक को यहाँ मल्टीप्लाई करते हैं, इसलिए हमने इस इक्वेशन को लैम्डा एक से मल्टीप्लाई किया है, इसलिए यदि हम यहाँ मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास लैम्डा एक सी एक एक्स एक और लैम्डा एक सी दो एक्स दो है। और अब इन दो इक्वेशन से हम इस इक्वेशन संख्या दो को इस इक्वेशन एक से सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं और फिर हमें क्या मिलेगा, यह लैम्डा दो माइनस यह लैम्डा एक, क्योंकि यह टर्म कैंसिल हो जाएगा, इसलिए हमें लैम्डा दो माइनस लैम्डा एक इस सी दो एक्स दो के इक्वल शून्य मिलेगा। और अब हम देखते हैं कि यह इक्वेशन सरल होगी क्योंकि सी दो शून्य के इक्वल है, क्योंकि यह लैम्डा दो माइनस लैम्डा एक शून्य नहीं हो सकता क्योंकि हमारे पास दो डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू हैं और यह एक्स दो आइगन वेक्टर है जो फिर से नॉन जीरो वेक्टर है, इसलिए इस इक्वेशन का अर्थ है कि सी दो शून्य होना चाहिए।
क्योंकि यह लैम्डा एक माइनस लैम्डा दो या लैम्डा दो माइनस लैम्डा एक शून्य नहीं है और एक्स टू दो भी शून्य नहीं है। और फिर इस इक्वेशन संख्या एक से फिर से यहाँ सी एक एक्स एक प्लस सी दो एक्स दो है। अगर हम इस सी दो को शून्य के इक्वल सब्सटीट्यूट करते हैं तो यह टर्म शून्य होगा और फिर हमारा यह रिलेशन है किसी एक एक्स एक शून्य के इक्वल है और फिर से उसी आर्ग्यूमेंट के साथ क्योंकि यह एक्स एक शून्य नहीं हो सकता तो यहाँ फिर से इसका तात्पर्य है कि सी एक इक्वल शून्य है। चूंकि यह एक्स एक शून्य के इक्वल नहीं है इसलिए इसके साथ अब हमारे पास यह सी एक शून्य और सी दो शून्य है और इसका उद्देश्य यह दिखाना था कि इस लीनियर कॉम्बिनेशन में सी एक एक्स एक सी दो एक्स दो इक्वल शून्य संभव है जब यह सी एक शून्य है और सी दो शून्य है, जिसका अर्थ है कि ये आइगनवेक्टर लीनियरली इंडिपेंडेंट हैं, इसलिए आइगनवेक्टर यहाँ x एक x दो दोनों लीनियरली इंडिपेंडेंट हैं। तो यह मामला था जब हमने दो डिस्टिंक्ट Eigenvalues को कंसिडर किया है, लेकिन हम मामले को और अधिक Eigenvalues के लिए भी सामान्यीकृत कर सकते हैं। उदाहरण के लिए यहाँ हमारे पास हमारे विशिष्ट आइगनवैल्यू के अनुरूप Eigenvalues x एक x दो x तीन एक्स आर है। ये इन Eigenvalues के अनुरूप आइगनवेक्टर हैं लैम्डा एक लैम्डा दो लैम्डा आर क्रमशः। और उस स्थिति में भी हम यह सिद्ध करने के लिए सिमिलर ट्रिक का उपयोग कर सकते हैं कि ये आइगनवेक्टर लीनियरली इंडिपेंडेंट हैं, इसलिए हमारे पास यह बहुत अच्छा परिणाम है जो कि डिस्टिंक्ट Eigenvalues के अनुरूप है। आइगनवेक्टर लीनियरली इंडिपेंडेंट हैं, इसलिए हमारे पास एक और परिणाम है कि यदि x आइगनवैल्यू लैम्डा के अनुरूप का एक आइगनवेक्टर है तो यह के एक्स भी उसी आइगनवैल्यू लैम्डा के अनुरूप आइगनवेक्टर है। तो यह हमने पहले भी देखा है कि दिए गए आइगनवेक्टर को किसी भी कांस्टेंट से आप मल्टीप्लाई बाय कर सकते हैं और वह आइगनवेक्टर भी रहेगा। और यही वह है जो हम यहाँ और अधिक औपचारिक और सैद्धांतिक रूप से देखेंगे कि यह किसी भी मैट्रिक्स के लिए सच है, इसलिए यहाँ एक्स लैम्डा एक्स के इक्वल है, यही वह रिलेशन है। इसलिए यह हमें बताता है कि लैम्डा आइगन वैल्यू में से एक है और अनुरूप आइगनवेक्टर एक्स है। और फिर यह के टाइम तो हमने इक्वेशन को यहाँ के से दोनों साइड से मल्टीप्लाई किया है और फिर हमारे पास के टाइम्स है, यह ए एक्स इस लैम्डा एक्स के के टाइम्स के इक्वल है और फिर हम इसे ए इंटू इसके एक्स की तरह जोड़ सकते हैं और लैम्डा टाइम्स इसके एक्स के इक्वल है, इसलिए हमारे पास यह रिलेशन है कि यहाँ कुछ वेक्टर लैम्डा के इक्वल है, वही वेक्टर के एक्स जो हमें बताता है कि यह के एक्स फिर से आइगन वेक्टर है। यदि एक्स आइगन वेक्टर था तो के टाइम्स एक्स भी है इसके और नॉन जीरो स्केलर के लिए आइगन वेक्टर है।
यहाँ यदि x मैट्रिक्स ए का आइगनवेक्टर है तो x ए के एक से अधिक आइगन वैल्यू के अनुरूप नहीं हो सकता है। तो एक और महत्वपूर्ण रिजल्ट यह है कि यह आइगनवेक्टर यूनिक है, इसलिए यदि आपके पास है और आइगनवेक्टर अनुरूप है तो हम मान लेते हैं कि लैम्बडा तो यह x किसी अन्य Eigenvalue के अनुरूप नहीं हो सकता है, इसलिए यह उस अर्थ में यूनिक है। तो यहाँ अगर हम मानते हैं कि यहाँ दिए गए मैट्रिक्स के लिए हमारे पास x लैम्बडा एक x के इक्वल है, यह हमारी अजम्पशन है, और हम यह भी मानते हैं कि यह x लैम्बडा दो x के इक्वल है, जिसका अर्थ है कि हमने मान लिया है कि यह x आइगन वेक्टर x दो Eigenvalues के अनुरूप है, जिसका अर्थ है लैम्बडा एक और लैम्बडा दो। तो ये दो Eigenvalues एक ही आइगन वेक्टर x के अनुरूप हैं, यह हमारी अजम्पशन है, और अब हम देखेंगे कि यह संभव नहीं है। इसलिए इस रिलेशन में हमारे पास दरअसल लैम्बडा एक एक्स लैम्बडा दो एक्स के इक्वल है, क्योंकि उनके पास वेक्टर ए एक्स ए एक्स के समान वैल्यू हैं, इसलिए वे दोनों समान हैं, इसलिए लैम्बडा एक एक्स लैम्बडा दो एक्स के इक्वल है, जो यहाँ बताता है कि लैम्बडा एक माइनस लैम्बडा दो टाइम्स एक्स शून्य के इक्वल है, और यह एक्स आइगनवेक्टर है, इसलिए यह शून्य नहीं हो सकता। तो स्वाभाविक रूप से हमारे पास यहाँ होना चाहिए कि लैम्बडा एक माइनस लैम्बडा दो शून्य के इक्वल है, इसलिए लैम्बडा एक माइनस लैम्बडा दो शून्य के इक्वल है, अर्थात लैम्बडा एक लैम्बडा दो के इक्वल है। चूँकि यह एक्स एक आइगनवेक्टर है और इसलिए यहाँ हमारी अजम्पशन है कि किसी तरह से कहा गया है कि अगर हमने लिया है कि दो Eigenvalues थे तो यह दो Eigenvalues को एक समान Eigenvalues होना चाहिए। आपके पास दो डिस्टिंक्ट Eigenvalues नहीं हो सकती हैं जो एक ही आइगनवेक्टर के अनुरूप हो सकते हैं। तो यहाँ माइनस के आई में आइगन वैल्यू लैम्बडा माइनस के हैं और अनुरूप आइगनवेक्टर x है, इसलिए एक और रिजल्ट है जो कहता है कि यह a माइनस के आई है, इसलिए यदि आप इसके को यहाँ सब्ट्रैक्ट करते हैं तो Eigenvalues इस नए मैट्रिक्स का लैम्बडा माइनस के होगा और अनुरूप आइगनवेक्टर x के रूप में रहेगा। तो इसे फिर से देखने के लिए हम Eigenvalues आइगनवेक्टर पर इस मानक रिजल्ट के साथ शुरू करते हैं, जिसका अर्थ है कि x लैम्बडा x के इक्वल है, जिसमें यह a x लैम्बडा x के इक्वल है। हम इसके x को दोनों पक्षों से सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते हैं, इसलिए यहाँ लैम्बडा x से हमने इसके x को सब्ट्रैक्ट किया है। और यहाँ भी वही बात के x, तो यह के x के अलावा और कुछ नहीं है क्योंकि यह आई x केवल x है। तो यहाँ भी हमारे पास के x, यहाँ भी हमारे पास दोनों पक्षों में के x है। हमने इसके x को यहाँ सब्ट्रैक्ट किया है, x के लिए हमने आई x लिखा है क्योंकि हमारे पास मैट्रिक्स भी एक साथ है, इसलिए अब इसे जोड़ना आसान होगा। तो अब यह होने पर हम इस x कॉमन को इस लेफ्ट हैंड साइड से ले सकते हैं, इसलिए a माइनस यह के आई इंटू एक्स।
और यहाँ भी इस लैम्डा माइनस के इंटू एक्स के इक्वल है। तो इस रिलेशन के साथ यह बताता है कि यदि यह ए माइनस के आई में Eigenvalues लैम्डा माइनस के है तो यह ए माइनस आई वेक्टर में एक ही आइगन वेक्टर एक्स के साथ Eigenvalues लैम्डा माइनस के है। इसलिए यह एक और रिजल्ट है कि अगर हमारे पास यह नया मैट्रिक्स है जो सिर्फ ए माइनस के आई है तो हम ए के Eigenvalues से Eigenvalues के बारे में जानते हैं। और यह इनवर्स यहाँ फिर से महत्वपूर्ण है कि यदि यह निश्चित रूप से मौजूद है तो केवल हम इस रिजल्ट के बारे में बात कर रहे हैं। इसलिए यदि एक मैट्रिक्स के लिए इनवर्स मौजूद है तो यह इनवर्स होगा यहाँ Eigenvalue या Eigenvalues एक ओवर लैम्डा। इसलिए यदि हमारे पास लैम्डा एक लैम्डा दो Eigenvalues ए का उदाहरण है तो इनवर्स एक ओवर एक लैम्डा एक ओवर लैम्डा दो Eigenvalue के रूप में होगा। तो यहाँ इनवर्स में Eigenvalue एक ओवर लैम्डा होगा और अनुरूप Eigenvector एक्स होगा। इसलिए Eigenvector इस इनवर्स मैट्रिक्स के लिए केवल Eigenvalues नहीं बदलेगा। इस रिजल्ट को देखने के लिए हमारे पास यह ए एक्स लैम्डा एक्स के इक्वल है और यदि हम दोनों side multiply by A inverse से करते हैं तो हमारे पास A inverse into A x है। हमारे पास राइट हैंड साइड पर भी ए इनवर्स इंटू यह लैम्डा एक्स है, इसलिए हमने दोनों साइड को इस ए इनवर्स से मल्टीप्लाई किया है। और फिर हमारे पास यह ए इनवर्स एक्स इक्वल है तो साइड ए इनवर्स एक्स। हमारे पास यहाँ क्या है? यहाँ हमारे पास ए इनवर्स एक्स है, यहाँ हमारे पास ए इनवर्स एक्स है और यह लैम्डा एक कांस्टेंट टर्म है जिसे हम लेफ्ट हैंड साइड ले जा सकते हैं, जहाँ यह ए इनवर्स है सिर्फ आइडेंटिटी मैट्रिक्स है और इस एक्स के साथ आइडेंटिटी मैट्रिक्स हमें यहाँ एक्स देगा और यह लैम्डा अग्रसर है इस लेफ्ट साइड पर ताकि हमें एक ओवर लैम्डा मिल जाए और यह ए इनवर्स एक्स यहाँ रहता है। तो अब हमारा क्या संबंध स्लैश रिलेशन है कि ए इनवर्स एक्स एक ओवर लैम्डा टाइम्स एक्स के इक्वल है, जिसका अर्थ है कि यह एक ओवर लैम्डा यहाँ एक ओवर लैम्डा इस ए इनवर्स मैट्रिक्स की Eigenvalue है, इसलिए इनवर्स एक्स एक ओवर लैम्डा टाइम्स एक्स के इक्वल है। इसलिए ए और ए ट्रांसपोज के समान Eigenvalues हैं, इसलिए ए और ए ट्रांसपोज में समान Eigenvalues हैं और जिन्हें हम फिर से आसानी से देख सकते हैं क्योंकि ए माइनस लैम्डा आई का डिटर्मिनेंट जो वह कैरेक्टरिस्टिक्स इक्वेशन है जो वास्तव में Eigenvalues देता है। तो यहाँ यह कैरेक्टरिस्टिक्स पॉलिनोमियल जो ए माइनस लैम्डा आई है।
हम डिटर्मिनेंट की प्रॉपर्टी जानते हैं कि इस मैट्रिक्स का determinant A minus lambda I A minus lambda I के डिटर्मिनेंट के समान होगा। ट्रांसपोज तो ट्रांसपोज मैट्रिक्स के डिटर्मिनेंट को नहीं बदलता है, इसलिए हमने यहाँ जिस प्रॉपर्टी का उपयोग किया है कि ए माइनस लैम्डा आई का डिटर्मिनेंट उस मैट्रिक्स ए माइनस लैम्डा आई के इस ट्रांसपोज के डिटर्मिनेंट के इक्वल है। अब इस ट्रांसपोज की प्रॉपर्टी यहाँ कहती है कि A minus lambda I transpose A transpose minus lambda होगा और आई ट्रांसपोज होगा जो फिर से आई है। तो यहाँ यह एक ट्रांसपोज माइनस लैम्डा आई के डिटर्मिनेंट के इक्वल है और यह खुद दिखाता है कि इसका डिटर्मिनेंट। तो यह कैरेक्टरिस्टिक्स पॉलिनोमियल यहाँ ए माइनस लैम्डा आई जो A transpose minus lambda I के कैरेक्टरिस्टिक्स पॉलिनोमियल के समान है और यह रिलेशन कहता है कि हमारे पास ए और ए ट्रांसपोज के लिए समान कैरेक्टरिस्टिक्स इक्वेशन है, जिसका अर्थ है कि वे समान Eigenvalues होंगे। तो यहाँ रिजल्ट यह है कि ए और ए ट्रांसपोज की समान समान Eigenvalues होगी, इसलिए ए और ए ट्रांसपोज की समान आइगन वैल्यू है। इसलिए यह एक और महत्वपूर्ण रिजल्ट है जिसे हम आसानी से इस डिटर्मिनेंट प्रॉपर्टी की मदद से पता लगा सकते हैं। अगली थ्योरम तो यहाँ कैरेक्टरिस्टिक्स रूट्स से मेरा मतलब है Eigenvalues, इसलिए कभी-कभी हम कैरेक्टरिस्टिक्स रूट्स को भी कहते हैं, इसलिए हर्मिशियन मैट्रिक्स के Eigenvalues रियल हैं। तो हर्मिशियन मैट्रिक्स क्या है? इसलिए हम जानते हैं कि हर्मिशियन स्टार एक मीनिंग के इक्वल है कॉन्जुगेट ट्रांसपोज ए स्टार का यहाँ मतलब है कि हम ट्रांसपोर्ट ले रहे हैं और हम मैट्रिक्स ए के कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट को भी ले रहे हैं, इसलिए यह इस ट्रांसपोज के कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट ए के इक्वल है। तो हम कहते हैं कि ये हर्मिशियन मैट्रिक्स है। यह रिजल्ट क्या है कि हर्मिशियन मैट्रिसेस के लिए रूट्स रियल हैं, क्योंकि हमने यह भी देखा है कि हालांकि मैट्रिक्स में सभी रियल एंट्री हैं, लेकिन हम कैरेक्टरिस्टिक्स रूट्स को कॉम्प्लेक्स नंबर के रूप में ले सकते हैं, जिसे हमने पिछले लेक्चर में देखा है। उदाहरणों में से एक जहां हमारे पास रियल एंट्री के साथ एक बहुत ही सरल दो बटा दो मैट्रिक्स था और इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स पॉलिनोमियल, या मेरा मतलब है कि characteristics roots eigenvalues non real थे, इसलिए कॉम्प्लेक्स। इसलिए यहाँ हमारे पास कम से कम हर्मिशियन मैट्रिक्स के रिजल्ट हैं कि इस मामले में सभी कैरेक्टरिस्टिक्स रूट्स रियल हैं। यदि लैम्डा ए और लैम्डा अनुरूप आइगनवेक्टर की कैरेक्टरिस्टिक रूट है तो हम यह देखेंगे कि यह लैम्डा रियल कैसे होना चाहिए। इसलिए हमारे पास यह ए एक्स लैम्डा एक्स के इक्वल है, जो कि Eigenvalues Eigenvector के रिलेशन की प्रॉपर्टी है।
हम यहाँ इस एक्स स्टार टर्म से मल्टीप्लाई करते हैं तो एक्स स्टार फिर से एक्स का ट्रांसपोज क्या है और इसके कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट, इसलिए हम इस वेक्टर से दोनों साइड मल्टीप्लाई करते हैं और फिर यह लैम्डा एक कांस्टेंट टर्म है, इसलिए हम हमेशा यहाँ सामने ले जा सकते हैं, इसलिए यह एक्स स्टार एक्स है, इसलिए हमारे पास x star A x lambda के इक्वल है, एक्स स्टार एक्स है जो कि ये एक रिलेशन है। और अब हम इस इक्वेशन के दोनों साइड को कॉन्जुगेट ट्रांसपोज करते हैं, यहाँ x star A x equal lambda x star x है, तो हमें यहाँ क्या मिलता है, x star A x complex conjugate, और यहाँ भी हम इस कॉन्जुगेट ट्रांसपोज को फिर से इस एक्स स्टार, और फिर हमारे पास यहाँ प्रॉपर्टीज हैं कि यह एक्स स्टार और ए स्टार और फिर से एक्स स्टार होगा, तो मेरा मतलब है एक्स स्टार या ए स्टार जो कि एक्स होगा, और यहाँ भी हमारे पास एक ही परिदृश्य होगा, एक्स स्टार और फिर एक्स स्टार स्टार एक्स बन जाएगा, और इस लैम्डा का कॉन्जुगेट वहाँ लैम्डा बार होगा। हमारा यह रिलेशन है और हमारा यह भी रिलेशन है x star A x lambda x star A x के इक्वल है। हमारे पास यह रिलेशन है x star x lambda bar x star x के इक्वल है। बस इस इक्वेशन से कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट लेने से हमें यह इक्वेशन मिला है। और अब हमारे पास ये दो इक्वेशन हैं जिनका लेफ्ट हैंड साइड समान होगा, क्योंकि एक स्टार ए है तो यहाँ यहाँ भी यह ए स्टार ए है, तो इन दो इक्वेशन के साथ हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि यह राइट हैंड साइड शून्य के इक्वल होना चाहिए। इसका मतलब है कि lambda x star x lambda bar x star x के इक्वल है। इसका कारण यह है कि यह ए स्टार और यह एक समान है, वे समान हैं, इसलिए स्वाभाविक रूप से राइट हैंड साइड भी यहाँ समान होगा। और हमारे पास lambda x star x lambda bar x star x के इक्वल है, और यह अब क्या है यह बताता है कि यह लैम्डा, इसलिए हम left hand side lambda minus ला सकते हैं। यह lambda bar x star x शून्य के इक्वल है और एक्स आइगनवेक्टर है, इसलिए शून्य नहीं हो सकता, एक्स स्टार एक्स शून्य नहीं हो सकता है। यहाँ लैम्डा लैम्डा बार के इक्वल होना चाहिए क्योंकि यह मात्रा शून्य नहीं हो सकती है, इसलिए यह शून्य होना चाहिए। इसलिए यहाँ हमने देखा है कि लैम्डा लैम्डा बार के इक्वल है और यही हम यहाँ देखना चाहते हैं कि लैम्डा रियल है, इसलिए यदि लैम्डा हर्मिशियन मैट्रिक्स की आइगन वैल्यू है तो लैम्डा लैम्डा बार के इक्वल है, जिसका अर्थ है कि यह एक वास्तविक संख्या है, यह एक कॉम्प्लेक्स संख्या नहीं हो सकती है। ठीक है, तो एक और इसी तरह हम इन निम्नलिखित रिजल्ट्स को सिद्ध कर सकते हैं जिनमें प्रूफ की सिमिलर रेखाएं हैं जो हमने अभी किया है कि इस रियल।
सिमेट्रिक मैट्रिक्स के Eigenvalues भी रियल हैं, यही हम भी कर सकते हैं। और रियल स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स के Eigenvalues, तो यहाँ हमारे पास इसका मतलब है कि यह ए ट्रांसफर ए का माइनस है, इसलिए यहाँ यह रियल स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स विशुद्ध रूप से इमेजिनरी है, इसलिए यह यहाँ भी दिलचस्प है कि ऐसे मैट्रिसेस के Eigenvalues या तो विशुद्ध रूप से इमेजिनरी हैं या शून्य हैं कि दो संभावनाएं जो फिर से यदि आप पहले के प्रूफ का पालन करते हैं तो हम यह भी कर सकते हैं। और स्क्यू हर्मिशियन मैट्रिसेस के Eigenvalues, इसलिए हमने देखा है कि हर्मिशियन मैट्रिक्स के लिए, लेकिन अब यह स्क्यू हर्मिशियन मैट्रिक्स है जिसका अर्थ है कि यह ए स्टार माइनस ए के इक्वल है, तो उन मामलों के लिए Eigenvalues विशुद्ध रूप से इमेजिनरी या फिर से शून्य हैं। तो ये पहले के प्रूफ के परिणाम हैं जिन्हें हम यहाँ आसानी से देख सकते हैं। अब एक और महत्वपूर्ण रिजल्ट यह है कि यूनिटरी मैट्रिक्स के Eigenvalues यूनिट मॉड्यूल्स के हैं, इसलिए यह भी हम व्यापक रूप से सिद्ध कर सकते हैं कि क्या हमारे पास यह यूनिटरी मैट्रिक्स है, जिसका अर्थ है कि यह स्टार आइडेंटिटी मैट्रिक्स के इक्वल है, इसलिए ऐसे मैट्रिसेस को यूनिटरी मैट्रिक्स कहा जाता है। इसलिए यदि हमारे पास यूनिटरी मैट्रिक्स है तो हम अब Eigenvalues साबित करेंगे। Eigenvalues के मॉड्यूल्स एक है, जिसका अर्थ है कि हम यहाँ कंसिडर करते हैं कि x lambda x के इक्वल है और फिर कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट को यहाँ फिर से लेना x star lambda x star के इक्वल है जो हमें मिलेगा, इसलिए हम फिर से इस प्रॉपर्टी का उपयोग करेंगे। तो x star और ए स्टार इसके इक्वल है, लैम्डा बार x star होगा और इस ए एक्स से लैम्डा x के इक्वल है और इस equation x star star lambda bar x star के इक्वल से अब हम यहाँ प्रोडक्ट कंटिन्यू रखेंगे, हम यहाँ प्रोडक्ट लेंगे तो यहाँ x star A star x के साथ प्रोडक्ट, यह दो वेक्टर तो x star A star multiply by यह वेक्टर ए एक्स इस, इस लैम्डा बार एक्स स्टार के इक्वल है और मल्टीप्लाई किया है यह लैम्डा से, इसलिए हमने यहाँ केवल इन दो का प्रोडक्ट किया है। और फिर हम यहाँ x star और इस सहचारिता को देखते हैं ताकि हम इस स्टार ए को एक साथ उपयोग कर सकें और फिर x यहाँ लैम्डा बार यह लैम्डा कांस्टेंट है ताकि हम आसानी से निकाल सकें। और फिर हमारे पास x star x है और फिर हम इसे कॉमन ले सकते हैं क्योंकि यह ए स्टार ए आई के इक्वल है, इसलिए यहाँ हमारे पास आइडेंटिटी मैट्रिक्स है जिसका अर्थ है कि यह टर्म और कुछ नहीं है लेकिन यह टर्म यहाँ x star और x के अलावा और कुछ नहीं है, इसलिए हमारे पास यहाँ x star x है, हमारे पास x star x भी है। हम इस x star x को कॉमन लेते हैं और हमें एक माइनस यह लैम्डा बार लैम्डा मिलता है और वह शून्य के इक्वल है और इसके साथ हमें यह रिजल्ट मिला कि यह लैम्डा बार लैम्डा एक ओवर लैम्डा बार के इक्वल है लैम्डा और कुछ नहीं बल्कि लैम्डा स्क्वायर की एब्सोल्यूट वैल्यू है, इसलिए लैम्डा स्क्वायर की यह एब्सोल्यूट वैल्यू एक के इक्वल है, क्योंकि यह शून्य नहीं हो सकता है, इसलिए इसे शून्य होना चाहिए जो हमें बताता है कि यह लैम्डा बार स्क्वायर शून्य के इक्वल है। तो इसका अर्थ यह है कि हमें यह मिला है कि लैम्डा की यह एब्सोल्यूट वैल्यू एक होनी चाहिए, इसलिए यह यूनिटरी मैट्रिक्स की Eigenvalues यूनिट मॉड्यूलस की हैं। वही रिजल्ट हम ऑर्थोगोनल मैट्रिसेस के लिए भी उपयोग कर सकते हैं क्योंकि उनकी प्रॉपर्टी भी सिमिलर ही है, ए ट्रांसपोज आई के इक्वल है, इसलिए ऑर्थोगोनल मैट्रिसेस के लिए भी हम इस तरह से सभी सिमिलर स्टेप्स को सिद्ध कर सकते हैं। और हम फिर से सिद्ध कर सकते हैं कि उनकी Eigenvalues भी यूनिट मॉड्यूलस की हैं। Eigenvalues की लोकेशन अब हमने पिछली स्लाइड में देखा है, इसलिए यदि हमारे पास एक स्क्यू हर्मिशियन मैट्रिक्स है, उनके Eigenvalues इमेजिनरी विशुद्ध रूप से इमेजिनरी हैं, यहाँ यूनिटरी मैट्रिक्स वेज मॉड्यूलस पर स्थित हैं और हर्मिशियन मैट्रिक्स या सिमेट्रिक मैट्रिक्स के लिए वैल्यू रियल अक्ष पर बैठी हैं, जिसका अर्थ है कि वे वास्तविक संख्याएं हैं। तो यहाँ स्क्यू हेर्मिशियन और स्क्यू सिमेट्रिक एक ही चीज यूनिटरी और ऑर्थोगोनल के लिए हमारे पास एक ही रिजल्ट है कि वे हर्मिशियन और सिमेट्रिक के लिए यूनिट मॉड्यूलस के हैं। हमारे पास दोनों के लिए भी एक ही रिजल्ट है कि वे रियल एंट्रीज हैं। निष्कर्ष पर पहुंचने के लिए हमने इस Eigenvalues और एक मैट्रिक्स के आइगन वेक्टर की कई प्रॉपर्टीज को देखा है। हमने विभिन्न प्रकार के मैट्रिसेस को कंसिडर किया है जहां हम इस बारे में बता सकते हैं कि यदि आपकी इमेजिनरी यहां शून्य है तो Eigenvalues रियल इमेजिनरी होंगे या नहीं। तो यहां इन सभी प्रॉपर्टीज में साधारण विचार यह था कि इसे x इक्वल लैम्डा x का उपयोग करना, और हमने इन सभी प्रॉपर्टीज को साबित करने के लिए केवल इस इक्वेशन के साथ कार्य किया और अब इनका उपयोग किया जा सकता है। अब इन सभी न्यूमेरिकल कैलकुलेशंस को किए बिना हम इन प्रॉपर्टीज़ की सहायता से भी सीधा कंप्यूट कर सकते हैं। तो ये वे संदर्भ हैं जिनका उपयोग हमने इन लेक्चर को तैयार करने के लिए किया है और आपके ध्यान के लिए धन्यवाद।